श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन। परमात्म प्राप्ति के लिए गुरु दीक्षा की आवश्यकता। इस प्रवचन का दूसरा भाग। जब पाँचों शरीरों को पार कर परम प्रभु परमात्मा की प्राप्ति होती है, तभी आवागमन का चक्र छूटता है, मुक्ति मिलती है। अन्यथा भगवान श्री राम ने हनुमान जी से जिन चार प्रकार की मुक्तियों का वर्णन किया, वे चार प्रकार की मुक्तियाँ वास्तव में मुक्तियाँ नहीं हैं, क्योंकि इन चार प्रकार की मुक्तियों में संसार में आना और जाना होता है। जैसे पहली मुक्ति है शालोक्य, यहाँ जहाँ इष्ट देव रहते हैं, उसी लोक में वह सेवक भी रहता है, यानी सेवक और सेव्य दोनों एक ही लोक में रहते हैं। भगवान विष्णु के दरबार में जय और विजय नाम के दो द्वारपाल रहते थे। उन दोनों को शाप मिला तो वे ही रावण और कुंभकर्ण हुए। यह शालोक्य मुक्ति है। दूसरी सामीप्य मुक्ति है, अपने इष्ट देव की समीपता प्राप्त करनी। जहाँ इष्ट रहते हैं वहीं उनके निकट वे भी रहते हैं, वह सामीप्य मुक्ति है। श्री राम के साथ हनुमान जी थे, श्री कृष्ण के साथ अर्जुन थे, यह सामीप्य मुक्ति है। तीसरी है सारूप्य मुक्ति। जिस तरह का इष्ट का रूप होता है उसी तरह का सेवक का भी। जैसे गीध देह तजी धरी हरि रूपा, जटायु शरीर छोड़ता है और चतुर्भुजी रूप धारण कर बैकुंठ जाता है, जहां पर राजा दशरथ जी पहले गए हुए थे। भगवान श्री राम जटायु से कहते हैं, सीता हरन तात जनी कहु पिता सन जाई, जो मैं राम न कुल सहित कहीं दसानन आई। जटायु, तुम बैकुंठ जा रहे हो, वहां पर पिताजी विराजमान हैं। सीता हरण का समाचार पिताजी को नहीं देना। अगर मैं राम हूं तो कुल सहित रावण वहां जाकर कहेगा। मतलब यह है कि राजा दशरथ बैकुंठ गए थे, वहां ही जटायु गया और मृत्यु उपरांत रावण भी परिवार सहित वहां पहुंचा है। जटायु भगवान के चतुर्भुज रूप को धारण करके वहां जाता है। वह सारूप्य मुक्ति है। सायुज्य मुक्ति कुंभकर्ण को मिली। उसके लिए रामचरित मानस में लिखा है कि जब उसका शरीर छूटता है तो उसका तेज भगवान श्री राम के वदन में प्रवेश कर जाता है।
यथा ताशु तेज प्रभु बदन समाना, सुर मुनि सब ही अचंभव माना। इसलिए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने हनुमान जी से कहा था, चतुर्विद्या तूया मुक्तिर मधुपासनया भवेत, इयं कैवल्य मुक्तिस्तु केनोपायन सिद्ध्यति। मुक्ति को परिषद ये चार प्रकार की जो मुक्तियाँ हैं, वे असली मुक्ति नहीं है। असली मुक्ति तो कैवल्य मुक्ति है। संतों को भी कैवल्य मुक्ति मान्य है। संत कबीर साहब कहते हैं, कबीर महिमा नाम की कहना कही न जाए, चार मुक्ति और चार फल और परम पद पाए। उपर्युक्त चार प्रकार की मुक्तियों के बाद पांचवी मुक्ति है, जिसको कैवल्य मुक्ति कहते हैं। इसके पश्चात ही निःशब्दं परम पदम की प्राप्ति होती है। यही परमात्म पद है। जब तक परमात्म पद को कोई प्राप्त नहीं कर ले, तब तक आवागमन के चक्र से नहीं छूटता। भगवान श्री राम ने हनुमान जी को यही शिक्षा दी। सत्शास्त्र कहता है, मन एवं मनुष्याणां कारणं बंध मोक्षयो। मन एवं मनुष्याणां कारणं बंध मोक्षयो। हमारा मन ही बंधन का कारण है और मुक्ति दिलाने वाला भी यही है। बंगाल के सुप्रसिद्ध संत श्री रामकृष्ण परमहंस देव जी महाराज ने कहा है, जिस कुएँ के जल से भूत उतारना हो, यदि उस जल में ही भूत का वासा हो तो भूत उतरे कैसे? इसी तरह जिस तरह, जिस मन से भगवत भजन करना है, वह मन ही अगर विषय में रमन करता हो तो भजन करेगा कौन? इसलिए अपने को विषय से निर्विषय की ओर ले जाओ। विषय से निर्विषय की ओर कैसे जाओगे, इसका यत्न जान लो। मन से ही वासना की उत्पत्ति होती है और वासना भी एक दो नहीं, अनेक वासनाएँ उत्पन्न होती हैं। संत कबीर साहब ने कहा है, जेती लहर समुद्र की, तेती मन की दौर, सहजे हीरा निपजे, जो मन आवे ठोर। समुद्र की उपमा देकर जब उनको संतोष नहीं हुआ तो पुनः कहा, समुद्र लहर तो थोड़िया, मन लहरे घनियाए, केतिक आए समाई है, केतिक जाए बिसराए। सवेरे से संध्या प्रयत्न कितनी लहरें उठती हैं, याद रहती है किसी को? क्या क्या बातें, कितनी कितनी बातें आती हैं जिनका कोई ठिकाना नहीं। और समय की बात तो जाने दीजिए, जब ध्यान करने के लिए बैठिए तब देखिए क्या क्या लहरें उठती हैं, किस किस जमाने की बातें मन में आती हैं, जिससे संबंध नहीं उससे संबंध जुड़ जाता है, जिससे बातचीत नहीं उससे भी बातचीत होने लग जाती है।
जप करने के लिए बैठते हैं और गप करने लग जाते हैं। जब होश आता है तो सोचते हैं कि हम तो जप ध्यान करने के लिए बैठे थे और गप करने लग गए। ऐसा क्यों होता है? इसका मूल कारण हमारा अपरिमार्जित मन है। इसलिए कबीर साहब ने साहब कहते हैं, मन ही को परबोधिए, मन ही को उपदेश, यो जो यही मन को वश करे तो शिष्य होए सब देश। इस मन से ही काम लेना है। यह मन ही सब कुराफातों की जड़ है और मन ही हमको प्रभु की ओर अग्रसारित करेगा। जिज्ञासा होती है, हमारे मन में जो विविध भांति बातें आती हैं, विविध लहरें उठती हैं, लहरें समाप्त कैसे होगी? भगवान श्री राम इसका समाधान करते हैं। वे कहते हैं, द्वय विजय चित वृक्षस्य प्राण स्पंदन वासने एकंशमिंस्तयो छीने क्षिप्रंग द्वे अपि नश्यतः। हे हनुमान जी, चित्त रूप वृक्ष के दो बीज हैं, प्राण स्पंदन और वासना। इन दोनों में से एक के छिन्न हो जाने से दोनों ही नाश को प्राप्त होते हैं। जैसे चना है, समूचा चना आप खेत में बो दीजिए, अंकुर निकल आएगा, पौधा हो जाएगा, फूल खिलेगा, फल हो जाएगा। उस चने के छिलके को हटाकर देखिए, आप पाएंगे कि उसमें दो दालें हैं। जब तक वे दो दालें हैं तब तक उससे अंकुर निकलेगा। उन्हीं दो दालों को आप दो जगह कर दीजिए, खेत में बो दीजिए, अंकुर नहीं निकलेगा। उसी तरह हम लोगों के अंदर चित्त रूप वृक्ष की दो दालें हैं, प्रथम प्राण स्पंदन और द्वितीय वासना है। इन दोनों में एक एक को छीन कीजिए, नाश कीजिए। प्राण स्पंदन यानी प्राण का हिलना, हम लोग श्वास लेते हैं और छोड़ते हैं, यह है प्राण स्पंदन। वासना अर्थात इच्छा। प्राण स्पंदन निरोध के लिए कितने आदमी हठ योग की क्रिया करते हैं, यह सर्वसाधारण के लिए संभव नहीं है। दूसरी क्रिया है वासना का नियंत्रण लाना, वश में करना। यह राजयोग की क्रिया है। यह सबके लिए सरल, सुखद और निरापद है। हठ योग के लिए शांडिल्य उपनिषद में लिखा है, यथा सिंहो गजो व्याघ्रो भवे द्वेष्य शनैः शनैः तथैव सेवितो वायुरन्यथा हंति साधकम।
प्राण स्पंदन निरोध के लिए पूरक, कुंभक और रेचक की क्रिया करते हैं, अर्थात श्वास खींचते हैं, रोकते हैं और छोड़ते हैं। यह बारंबार करते हैं। यह क्रिया ऐसी होती है कि जितनी देर में वायु खींचते हैं, उससे चार गुनी देर तक उसको रोक कर रखना पड़ता है और खींचने के दोगुने समय में वायु को निकालना होता है। इसमें अगर कहीं किसी प्रकार का व्यवधान उत्पन्न हो जाए तो उसके बुरे प्रभाव से शरीर और मस्तिष्क प्रभावित हो जाते हैं। वास्तविक बात यह है कि यदि यम नियम का पालन यथार्थ रूप में होता है तो यह कार्य सरलता पूर्वक संपन्न होता जाता है, क्योंकि यम नियम और आसन सिद्धि के पश्चात प्राणायाम की क्रिया की जाती है। यम नियम में हम कुशल हों, आसन हमारा सिद्ध हो गया हो, तब प्राणायाम हमारे लिए सरल हो जाएगा। यम नियम का पालन नहीं हो तो आसन सिद्धि के बिना प्राणायाम सफल नहीं होगा। इसलिए यह कहना अतिशयोक्ति नहीं कि हठ योग की क्रिया सबके लिए सरल और सुगम नहीं है। सर्वसाधारण के लिए सहज और सरल है ध्यान योग। संत कबीर साहब ने कहा है, सहज ध्यान धरु, सहज ध्यान धरु, गुरु के वचन समाई हो, मैली चित चराचित राखो, रहो दृष्टि लौलाई हो। यह ध्यान की क्रिया है। ध्यान योग की क्रिया में बिना प्रयास के प्राण स्पंदन रुद्ध हो जाता है और मन की चंचलता दूर हो जाती है। दृष्टि युगल कर अंगुल द्वादश पर दृढ़ थिर धरो ठहराई, प्राण स्पंद बंद हो जाई, मन हो तजहु चंचलाई। मन की चंचलता को दूर करने के लिए हठ योगी प्राणायाम द्वारा प्राण स्पंदन निरोध करते हैं और राजयोगी का ध्यान द्वारा बिना प्रयास के स्वतः प्राण स्पंदन निरोध हो जाता है। उसके लिए उसको कोई पृथक क्रिया करनी नहीं पड़ती। भगवान श्री राम हनुमान जी से कहते हैं कि उपर्युक्त दोनों क्रियाओं में से एक करो। अब भगवान श्री राम श्री हनुमान जी को ध्यान की वह सरल क्रिया बतलाते हैं, जिससे इंद्रिय निग्रह, मनोजय, वासना क्षय और आत्मज्ञान द्वारा मुक्ति मिलती है। एक तत्व दृढ़ाभ्यासादान वन विजितंग मन प्रक्षीण चित्त दर्पस्य निगृहीतेन्द्रिय दिशः। पदमन पदिमन्य इव हेमन्ते क्षीयन्ते भोग वासना मुक्ति को उपनिषद। जब तक मन नहीं जीता गया हो, तब तक एक तत्व के दृढ़ अभ्यास से चित्त एवं अहंकार को पूर्ण रूप से नष्ट करके इंद्रिय शत्रु को निग्रह करना।
ऐसा होने से हेमंत काल के कमल सदृश भोग वासना का नाश हो जाएगा तथा चित्त चित्त एकाग्र यादतो ज्ञान मुक्तं समुपजायते तत्साधन मथो ध्यानं यथा वधु पश्यन्ते। ध्यान का कारण जिससे ज्ञान तथा मुक्ति उपजती है, मन की एक बिंदुता, चित्त की एकाग्रता है। अब तुमको जना दिया गया एक तत्व क्या है। दृष्टि साधन की क्रिया द्वारा एक बिंदुता की प्राप्ति होती है। उस अनोरणियाम ज्योतिर्मय बिंदु का ध्यान एक तत्व का दृढ़ अभ्यास है। आगे चलकर भगवान अंतर साधना की एक विशेष विधि बतलाते हैं, जिससे ब्रह्म तत्व, ब्रह्मत्व की प्राप्ति होती है। इस प्रवचन का तीसरा अंतिम भाग अगले प्रवचन पाठ में पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन SantMat-Satsang आश्रम ग्राम-राजपुरखुर्द, नई दिल्ली राज्य के तृतीय वार्षिक अधिवेशन के शुभ अवसर पर दिनांक 14-10-1995 ईस्वी के प्रातःकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।